Hello everyone, welcome back to my channel Annu Miss. So आज इस वीडियो में हम बात करेंगे After b.sc आप कौन-कौन सी जॉब कर सकते हैं। काफी सारे बच्चे जो है b.sc कर लिए हैं, b.sc के बाद जो है जॉब करना चाहते हैं, लेकिन कंफ्यूज हैं कि उनके लिए कौन सा जॉब है, वो जो है किस जॉब के लिए आगे बढ़े। तो आज की वीडियो लास्ट तक जरूर देखिएगा। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। यहाँ पर हम बात करने वाले हैं After b.sc आपके लिए कौन-कौन सी जॉब है, ठीक है। देखिए यहाँ पर हम गवर्नमेंट जॉब के बारे में बात करने वाले हैं कि कितने जो है आपके लिए गवर्नमेंट जॉब है। पॉइंट फर्स्ट की अगर बात करें तो फर्स्ट पॉइंट पे आता है आपका यूपीएससी, ठीक है, यानी कि सिविल सर्विसेज में अगर आप इस फील्ड में जाना चाहते हैं तो आप बिल्कुल जा सकते हैं After b.sc, ठीक है। यूपीएससी में जो है आप आईएएस बन सकते हैं, आईपीएस बन सकते हैं, आईएफएस बन सकते हैं। अगर आपको इसके लिए आगे बढ़ना है, ठीक है, आपका ये सपना है, आपने b.sc किया हुआ है तो आप बिल्कुल जा सकते हैं। काफी सारे बच्चों का मानना ये होता है कि b.sc के बाद और बीए के बाद जो है हम यूपीएससी क्रैक नहीं कर पाएंगे, केवल बीटेक वगैरह वाले यही बच्चे जो है, ज़्यादातर जो है, यूपीएससी क्रैक करते हैं। तो सही है, ये भी सही है कि बीटेक वाले बच्चे जो है क्रैक करते हैं, लेकिन ये बिल्कुल गलत है कि अगर आपने b.sc किया हुआ है, बीए किया हुआ है तो आप जो है नहीं जा सकते हैं। बहुत सारे ऐसे लोग हैं, बहुत सारे ऐसे आईपीएस आईएफएस ऑफिसर हैं जो कि बीए और b.sc के बाद भी जो है वो जो है इस पोस्ट पर पहुंचे हैं। तो अगर आप जाना चाहते हैं, ठीक है, आपके अंदर लगन है इस पोस्ट पे जाने के लिए, तो आप जो है After b.sc बिल्कुल जा सकते हैं और क्रैक कर सकते हैं, ठीक है। तो ये आपके लिए पहला पोस्ट हो गया। दूसरे पोस्ट की अगर बात करें तो दूसरा है आप पुलिस डिपार्टमेंट में जा सकते हैं। काफी सारे बच्चों का इंटरेस्ट होता है कि वो पुलिस विभाग में जॉब करें, देश की सुरक्षा के लिए कुछ करना चाहते हैं, ठीक है, तो वो जो है पुलिस डिपार्टमेंट में अगर जाना चाहते हैं तो आप जा सकते हैं। इसमें भी अलग-अलग जो है विभाग, अलग-अलग पोस्ट होता है, जैसे कि आपका पुलिस कांस्टेबल हो गया, पुलिस सब इंस्पेक्टर हो गया, पुलिस असिस्टेंट सब इंस्पेक्टर हो गया, ट्रैफिक पुलिस हो गया, और भी सारी पोस्ट होती हैं जो कि इसमें आती है। तो जिस पोस्ट के लिए भी आप जाना चाहते हैं After b.sc आप बिल्कुल जा सकते हैं, ठीक है। थर्ड पॉइंट की अगर बात करें तो ये है आपका central level, central government job की अगर बात करें, अगर आपको सेंट्रल गवर्नमेंट जॉब करना है तो जैसे कि आप जो है एसएससी सीजीएल में जा सकते हैं, एसएससी सीएचएसएल का जो है जॉब कर सकते हैं। तो इसके लिए भी जो है आप एलिजिबल हो जाते हैं अगर आपने b.sc किया हुआ है तो। एक चीज और कि यहाँ पर ऐसा कुछ नहीं है कि आपने b.sc किस सब्जेक्ट से किया हो, लाइक आपने बायो से किया है या फिर मैथमेटिक्स से किया हुआ है या फिर जो है कंप्यूटर साइंस से किया हुआ है या फिर अदर किसी भी सब्जेक्ट से आपने किया हो, बस आपने b.sc कर लिया है तो आप ग्रेजुएट हैं। ग्रेजुएट के बाद जो है ये सारे फॉर्म जो है आप अप्लाई कर सकते हैं जहां पर एलिजिबिलिटी जो है वो graduation है। क्लियर। देखिए फोर्थ पॉइंट की अगर बात करें तो ये है आपका बैंकिंग सेक्टर, ठीक है। बैंकिंग का विभाग भी बहुत ही अच्छा है, बैंकिंग में भी आप जा सकते हैं। जैसे कि काफी सारे बच्चों का ये वहम होता है कि कॉमर्स वाले स्टूडेंट ही बैंकिंग के फील्ड में जाएंगे, बैंक का जॉब करेंगे, तो ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। अगर आप ग्रेजुएट हैं, ठीक है, तो आप जो है बैंकिंग सेक्टर में जॉब कर सकते हैं। इसमें भी अलग-अलग पोस्ट होती है, लाइक आपका पीओ हो गया, ठीक है, क्लर्क हो गया, कैशियर हो गया, डाटा एंट्री ऑपरेटर की भी पोस्ट होती है, इसमें भी जा सकते हैं। तो बैंक के फ़ील्ड में भी जो है अलग अलग पोस्ट होती है, जिसमें कि अलग अलग एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया भी होती है, ये भी ध्यान रहे। तो इसमें भी जो है अगर आपने ग्रेजुएशन किया हुआ है तो आपके लिए पोस्ट इसमें अवेलेबल होता है। लाइक अगर आप पीओ के लिए भी जाना चाहते हैं तो After b.sc जो है आप अप्लाई कर सकते हैं। एक चीज़ यहाँ पर ये होता है कि आपका जो है इंग्लिश थोड़ा स्ट्रांग होना चाहिए, क्योंकि बैंक के बैंकिंग के सेक्टर में जो है इंग्लिश जो है काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है, तो आपका इंग्लिश नॉलेज भी जो है स्ट्रॉन्ग थोड़ा होना चाहिए, ठीक है। सिक्स पॉइंट की अगर बात करें तो ये है लॉ का फ़ील्ड। अगर आप लॉ के फ़ील्ड में जाना चाहते हैं, ठीक है, आपने b.sc किया हुआ है तो आप जा सकते हैं, लेकिन यहाँ पर ये ध्यान रहे कि आप जो है b.sc एलएलबी अगर आपने किया हुआ है तो आप जा सकते हैं। आप जो है After b.sc जो है लॉ के फ़ील्ड में नहीं जा सकते हैं, क्योंकि इसके लिए स्पेशल जो होता है वो एलएलबी होता है। तो अगर आपने इंटीग्रेटेड कोर्स भी किया हुआ है b.sc एलएलबी लाइक, तो आप जो है जा सकते हैं, ठीक है। आप जो है लॉयर बन सकते हैं, जज बन सकते हैं। सेवन पॉइंट की अगर बात करें तो नेक्स्ट है आप टीचिंग के फ़ील्ड में जा सकते हैं। टीचिंग में भी जो है काफ़ी अच्छा ये प्रोफेशन है और बहुत बच्चों का ये इंटरेस्ट होता है कि वो जो है टीचिंग के प्रोफेशन में जाएँ, तो आप जो इसमें भी जा सकते हैं। जैसे कि आप जो है पीआरटी के लिए जो है अप्लाई कर सकते हैं, लेकिन यहाँ पर एक चीज़ ध्यान रहे कि b.sc के साथ साथ जो है आपका कोई जो है टीचिंग का कोई डिप्लोमा कोर्स भी आपके पास होना चाहिए, लाइक आपका जो है या फिर डीएलएड आपने किया हुआ है या फिर आपने बीएड किया हुआ है, ठीक है, या फिर जो है जेबीटी किया हुआ है, मतलब कि टीचिंग का कोई डिप्लोमा कोर्स भी, टीचिंग का कोई भी कोर्स आपने किया हुआ है तो जो है आप टीचिंग के फील्ड में जा सकते हैं। जैसे कि पीआरटी के लिए अप्लाई कर सकते हैं, टीजीटी के लिए जो है आप अप्लाई कर सकते हैं। अगर आपने बीएड किया हुआ है, यानी कि b.sc और प्लस आप बीएड कर लेते हैं तो आप टीजीटी के लिए जा सकते हैं, या फिर जो है b.sc प्लस बीएड या फिर बीएड ना करके आपने डीएलएड किया हुआ है तो आप जो है पीआरटी के लिए जा सकते हैं, ठीक है। उसी तरीके से अगर आप पीजीटी का एग्जाम देना चाहते हैं तो इसमें बीएड की जरूरत नहीं होती है, लेकिन b.sc के बाद आपको जो है पीजी भी करना जरूरी है, यानी कि पोस्ट ग्रेजुएशन भी आपको करना जरूरी है, क्योंकि पीजीटी के लिए एलिजिबिलिटी होता है पीजी, ठीक है। आ, साथ ही साथ आगे जो है आप प्रोफेसर बनना चाहते हैं तो प्रोफेसर भी बन सकते हैं, तो इसके लिए भी आगे आपको आगे की पढ़ाई करनी पड़ेगी, आपको पीजी वगैरह करना पड़ेगा, ठीक है। तो आप टीचिंग के फील्ड में भी जा सकते हैं, थोड़ा सा आगे आपको मेहनत करना पड़ेगा। एट पॉइंट की अगर बात करें तो आप जो है रेलवे डिपार्टमेंट में जा सकते हैं, ये भी बहुत ही अच्छा विभाग होता है। इसमें भी साथ ही साथ जॉब के साथ साथ आपको बहुत सारी सुविधाएँ भी जो है दी जाती है, तो आप इसमें भी जो है जा सकते हैं। और रेलवे में भी जो है अलग अलग पोस्ट होती है, जिसके लिए अलग अलग एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया भी होती है, और ग्रेजुएशन लेवल पे भी इसमें जो है कई सारे पोस्ट आती है, तो आप After b.sc जो है अप्लाई कर सकते हो। क्लियर।
देखिए, अब यहाँ पर हम बात करते हैं कुछ ऐसी भी पोस्ट होती है इसके अलावा जिसमें कंपटीशन थोड़ा कम होता है, ठीक, और ज़्यादा बच्चे इसके बारे में जानते भी नहीं है, लेकिन इसमें ये भी जो है काफ़ी अच्छी पोस्ट होती है जॉब के लिए। देखिए, पहला पॉइंट है कि आप जो है वीडियो बन सकते हैं। वीडियो की पोस्ट तो इस समय जो है सभी लोग जानते हैं और इसमें भी धीरे धीरे जो है भीड़ होती ही जा रही है, कंपटीशन बढ़ रहा है, ठीक है। लेकिन अगर आप इस पोस्ट पे जाना चाहते हैं तो वीडियो भी जो है आप बन सकते हैं, आरटीओ ऑफिसर के पोस्ट पे जा सकते हैं, आईबी ऑफिसर जो है आप बन सकते हैं। आईबी ऑफिसर क्या होता है इसके लिए मैंने पर्टिकुलर वीडियो बना रखी है और चैनल पे अवेलेबल भी है, आप जा करके देख सकते हैं इसके बारे में पूरी डिटेल कि आप जो है अगर आईबी ऑफिसर बनना चाहते हैं तो कैसे बन सकते हैं। और हाँ, इसमें से आपको किसी के भी बारे में पूरी डिटेल जानना है कि जो है इस फील्ड में जाना है तो आप किस तरीके से जाओ, इसके लिए क्या प्रोसेस है, तो आप हमें कमेंट कर सकते हो कि इसके बारे में डिटेल जो है आपको बताया जाए, ठीक है। नेक्स्ट पोस्ट आता है L I C A A O, ठीक है, ये भी बहुत ही अच्छा है। एल आई सी में जो है ये पोस्ट होती है। पांचवें नंबर की बात करें तो आप जो है लेखपाल बन सकते हैं, उसके बाद तहसीलदार है, ये भी आप बन सकते हैं, लैब टेक्नीशियन इस फील्ड में भी जा सकते हैं, ठीक है। उसके बाद स्टेनोग्राफर के लिए भी अप्लाई कर सकते हैं, लैब असिस्टेंट के लिए भी अप्लाई कर सकते हैं। तो ये कुछ ऐसी पोस्ट है जिसमें कंपटीशन जो है थोड़ा कम है, तो आप इसमें आसानी से जो है फाइट कर सकते हैं और इस पोस्ट पे जॉब कर सकते हैं। सैलरी भी इन सभी में बहुत अच्छी खासी सैलरी है, ऐसा नहीं कि इसमें सैलरी का कोई इशू है, ठीक है। तो यहाँ पर हम लोगों ने कुछ ऐसे जॉब ऑप्शन के बारे में देखा जो कि आप After b.sc जो है कर सकते हो। तो चलिए मिलेंगे नए वीडियो में नए टॉपिक के साथ। Thank you.